नमस्कार दोस्तों, क्राइम स्टोरी चैनल पर मैं राजेश आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपको अपराध की जिस वारदात के बारे में बताने जा रहा हूं वो वारदात गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में हुई थी। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इस वारदात के बारे में। प्रीति को डॉक्टर सुधा के घर लाने से पहले ही सचिन ने उसे अच्छी तरह से समझा दिया था। हालांकि डॉक्टर सुधा का बेटा शिवम देखने भालने में सुंदर था, लेकिन जब इंसानी दिमाग अस्वस्थ हो तो उसकी सुंदरता का कोई लाभ नहीं होता। फिर भी प्रीति ने डॉक्टर सुधा के घर आते ही अपना पूरा ध्यान शिवम पर फोकस कर दिया था। वो घर के कामकाज करने के साथ साथ पूरे दिन शिवम की ही चापलूसी में लगी रहती थी, जिससे शिवम भी उसके साथ खुश रहने लगा था। उसके साथ साथ प्रीति डॉक्टर सुधा का भी पूरा ध्यान रखती थी, जिसके कारण कुछ ही दिनों में प्रीति ने डॉक्टर सुधा का मन जीत लिया और वो जल्दी ही उनके घर की सदस्य की तरह बन गई थी। खुश होकर डॉक्टर सुधा ने जब प्रीति की तारीफ करनी शुरू कर दी, तब प्रीति उस घर की बहू बनने के सपने संजोने लगी थी। कुछ ही दिनों में उसके रहन सहन में भी काफी बदलाव आ गया था। उसने पूरी तरह से खुद को डॉक्टर सुधा के परिवार के अनुरूप ही ढाल लिया था। वो हर रोज महंगे कपड़े पहनकर बन ठन कर रहती थी। 22 फरवरी 2023 को डॉक्टर आकांक्षा ने अपनी मम्मी डॉक्टर सुधा सिंह को फोन किया। कैसी हो मम्मी, कुछ खा पी भी रही हो या नहीं? हाँ बेटी, अब तो ठीक हूँ मैं, अब तू मेरी चिंता छोड़ दे। तेरे सचिन अंकल ने मेरी सेवा के लिए प्रीति नाम की एक मेड रखवा दी है, वो मेरी पूरी तरह से सेवा कर रही है, डॉक्टर सुधा ने बताया। डॉक्टर आकांक्षा सचिन को अच्छी तरह से जानती थी। सचिन का उनके घर पर पहले से ही आना जाना था। ये सुनकर डॉक्टर आकांक्षा ने कुछ राहत की सांस ली। सोचा कि अब उसी के सहारे उसके भाई शिवम को भी खाना पीना ठीक से मिल जाया करेगा। उत्तर प्रदेश के जिला गाजियाबाद के मुरादनगर निवासी यूनिक ग्रुप ऑफ कॉलेज की चांसलर सुधा काफ़ी समय से कैंसर रोग से ग्रस्त थी। इस वक्त उनकी बीमारी तीसरे स्टेज से गुजर रही थी। बहुत समय पहले किसी बीमारी के चलते उनके पति की भी मौत हो गई थी। उनकी मौत के बाद UIMT की जिम्मेदारी उन्हीं के ऊपर आ पड़ी थी।
उनके दो बच्चे थे, जिनमें बड़ी बेटी आकांक्षा तथा उससे छोटा बेटा शिवम। बेटी आकांक्षा पढ़ लिखकर डॉक्टर बन गई, लेकिन उनका बेटा शिवम मंदबुद्धि था, जिसके कारण वो ना तो ज़्यादा पढ़ लिख पाया और ना ही उसमें किसी तरह की सोच समझ की शक्ति ही थी। डॉक्टर सुधा के पास अकूत संपत्ति थी, लेकिन उन्हें दुख इस बात का था कि उनका बेटा इस काबिल नहीं था कि उनके बाद वो पूरी तरह से अपनी देखरेख कर सके। इसी वजह से उन्होंने समय रहते ही अपनी सारी संपत्ति बेटी आकांक्षा के नाम कर दी थी, जिससे उनकी मौत के बाद वो उसकी मालकिन बन जाए और अपने भाई की भी देखरेख करती रहे। डॉक्टर सुधा ने समय रहते ही अपनी बेटी की शादी कर दी थी। डॉक्टर आकांक्षा दुल्हन बनकर अपनी मम्मी और भाई को छोड़कर अपनी ससुराल चली गई थी, लेकिन उसके बाद भी वो अपने भाई और अपनी मम्मी की पूरी तरह से खैर खबर लेती रहती थी। डॉक्टर सुधा इस समय दो कॉलेजों की मालकिन थी। बेटे के मंदबुद्धि होने के कारण दोनों कॉलेजों की जिम्मेदारी उन्हें ही उठानी पड़ रही थी। अपने पति के निधन के बाद डॉक्टर सुधा ने सब कुछ ठीक ठाक ही संभाल लिया था, लेकिन अचानक ही उनकी भी तबीयत खराब रहने लगी, जिसके बाद उनकी बेटी ने उनके चेकअप कराए तो पता चला कि डॉक्टर सुधा कैंसर से पीड़ित है। ये सुनकर डॉक्टर सुधा के साथ साथ उनकी बेटी डॉक्टर आकांक्षा को भी बहुत बड़ा झटका लगा। बीमारी भी ऐसी जिसका कोई इलाज ही नहीं, फिर भी डॉक्टरों की सलाह पर उन्होंने महंगे से महंगा उनका इलाज कराया, लेकिन उससे उन्हें कोई आराम नहीं मिल पा रहा था। धीरे धीरे उनकी बीमारी तीसरे चरण तक पहुंच गई थी। उसी दौरान सचिन उनकी बीमारी के चलते उनकी खैर खबर लेने उनके घर पहुंचा। सचिन का उनके घर पर काफी समय पहले से आना जाना था। डॉक्टर सुधा ने कई बार उसके सामने अपने बेटे की चिंता जताते हुए अपनी परेशानी जाहिर की। सचिन, तुम तो जानते हो कि मेरा बेटा किसी लायक नहीं है, ना तो वो खुद कुछ बनाकर खाता है और ना ही मेरी कोई सहायता ही कर पाता है। इसलिए अगर तुम्हारी नज़र में कोई अच्छी लड़की हो तो बताओ, जो मेरी देखरेख के साथ साथ मेरे बेटे के खाने पीने की भी व्यवस्था कर सके और घर की भी देखरेख कर सके। हाँ हाँ, क्यों नहीं भाभी जी, आप परेशान ना हो, इस सब की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं, आपका ये काम जल्दी ही हो जाएगा। सचिन ने उसी समय अपने मोबाइल पर एक लड़की का फोटो दिखाते हुए कहा, देखो भाभी, लड़की तो ये है, घर के कामकाज में पूरी तरह से परफेक्ट है। ये ऐसी मिलनसार है कि ये आपके साथ आपके बेटे की भी पूरी तरह से देखरेख करेगी। डॉक्टर सुधा ने लड़की का फोटो देखते ही कहा, लड़की तो ठीक है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि लड़की ज़्यादा चालाक नहीं होनी चाहिए। अरे भाभी, कैसी बात करती हो, जब इस लड़की को मैं आपके घर पर रखवाऊंगा तो उसकी जिम्मेदारी मेरी होगी। आप किसी तरह की टेंशन ना ले, मैं कल ही इसे आपके पास ले आता हूँ, सचिन बोला और कुछ देर वहां रुककर वो वहां से चला गया। 23 फरवरी 2023 को सचिन अपने साथ एक युवती को लेकर उनके घर पर पहुंचा। डॉक्टर सुधा ने देखते ही उसे पसंद कर लिया और अपने घर की चाबी भी उसके हवाले कर दी। उसके बाद प्रीति उसी दिन से डॉक्टर सुधा के घर पर मेड का काम करने लगी थी। प्रीति को डॉक्टर सुधा के घर लाने से पहले ही सचिन ने उसे अच्छी तरह से समझा दिया था। हालांकि डॉक्टर सुधा का बेटा शिवम देखने भालने में सुंदर था, लेकिन जब इंसानी दिमाग रूप से अस्वस्थ हो तो उसकी सुंदरता का कोई लाभ नहीं। फिर भी प्रीति ने डॉक्टर सुधा के घर आते ही अपना पूरा ध्यान शिवम पर फोकस कर दिया था। कैंसर की बीमारी के चलते ही 7 अगस्त 2023 को डॉक्टर सुधा की मौत हो गई। अपनी मां की मौत होने पर डॉक्टर आकांक्षा भी अपने घर आई। मां की मौत के बाद वो पहली बार प्रीति से मिली थी। उससे पहले उसने उसका फोटो ही देखा था। प्रीति को घर में देखकर उसे हैरत हुई। उस समय उसके साथ दो अन्य महिलाएं भी थीं, इसलिए डॉक्टर आकांक्षा ने प्रीति से उनके बारे में जानकारी ली। तब उसने नीलम नामक युवती को अपनी मौसी और उसके साथ आई दूसरी महिला परवेश को अपनी दूर की रिश्तेदार बताया। प्रीति ने बताया कि वो उससे मिलने के लिए आई थी। इसके बाद भी डॉक्टर आकांक्षा की समझ में ये बात नहीं आ रही थी कि अगर वो उससे मिलने ही आई थी तो वो अभी तक उसी के पास क्यों ठहरी हुई है। डॉक्टर सुधा की मृत्यु के बाद सभी संस्कार संपन्न हो चुके थे, फिर भी वो दोनों ही औरतें वहां पर टिकी पड़ी थी, जिनको देखकर डॉक्टर आकांक्षा का माथा ठनका। उसके बाद उसने प्रीति से कहा कि अब उन्हें घर में मेड की जरूरत नहीं है, इसलिए आप लोग अपने घर जा सकती हो। आकांक्षा की बात सुनते ही प्रीति बोली, दीदी अब मैं यहाँ से कहाँ जाऊँ, अब तो यही मेरा घर है, अब मैं इस घर की बहू हूँ और तुम्हारी भाभी हूँ। ये बात सुनते ही डॉक्टर आकांक्षा को दिन में तारे नजर आ गए। वो बोली, क्या बकवास कर रही हो तुम? तुम जानती हो कि तुम क्या कह रही हो? हाँ दीदी, मैं जो कह रही हूँ वो सच है। अगर तुम्हें विश्वास नहीं हो रहा तो अपने भाई से पूछ लो। लेकिन शिवम तो पहले ही मंदबुद्धि था। उसके बाद भी डॉक्टर आकांक्षा को विश्वास नहीं हुआ तो प्रीति ने आकांक्षा को शादी के फोटो दिखाते हुए विश्वास दिलाने की कोशिश की, जिसमें वो अस्पताल के रूम में शिवम के साथ उसके गले में माला पहनाते हुए नजर आ रही थी। ये सब देखते हुए उसे हैरत हुई। उसे विश्वास ही नहीं हो रहा था कि उसकी मम्मी उसे बिना कुछ बताए ही इतना बड़ा कदम कैसे उठा सकती थी।
डॉक्टर आकांक्षा की हर रोज ही अपनी मम्मी से बात होती थी, लेकिन एक दिन भी उन्होंने इसके बारे में जिक्र तक नहीं किया था। फिर भी डॉक्टर आकांक्षा ने प्रीति से शादी के मामले में कोई अन्य प्रूफ दिखाने की बात कही, लेकिन प्रीति के पास ना तो कोर्ट मैरिज का कोई पेपर ही था और ना ही किसी प्रकार का कोई अन्य सबूत। प्रीति के पास फोटो के अलावा कोई सबूत नहीं मिला तो उसने तीनों महिलाओं को घर से निकल जाने को कहा। साथ ही डॉक्टर आकांक्षा ने तीनों को धमकी दी कि अगर वो सीधी तरह से घर से नहीं निकली तो वो उन्हें पुलिस के हवाले कर देगी। पुलिस की धमकी सुनकर प्रीति ने फोन करके सचिन को भी बुला लिया। डॉक्टर आकांक्षा सचिन को ठीक से जानती थी। सचिन के आते ही डॉक्टर आकांक्षा ने कहा, अंकल आपने तो प्रीति को हमारे यहाँ पर एक मेड की काम के लिए रखवाया था, फिर अब वो जो बकवास कर रही है वो सब क्या नौटंकी है। डॉक्टर आकांक्षा की बात सुनते ही सचिन ने बताया कि आपकी मम्मी ने मेरे सामने ही आपके भाई की शादी प्रीति के साथ कराई थी। आपकी मम्मी शिवम को लेकर काफ़ी समय से परेशान थी। बीमारी के दौरान उन्होंने ही मेरे सामने शिवम की शादी प्रीति के साथ करने की इच्छा जाहिर की थी। उन्होंने कहा था कि अब मेरा तो पता नहीं कि कब मौत आ जाए, मेरी मौत के बाद मेरा बेटा बिल्कुल ही अकेला पड़ जाएगा। मैं चाहती हूँ कि मेरे जिंदा रहते ही मेरे बेटे की शादी हो जाए, जिससे मेरी मौत के बाद मेरा बेटा ठीक ठाक रह सके। यही इच्छा जाहिर करते ही उन्होंने अस्पताल में एक दूसरे को माला पहनाकर शादी की थी। सचिन ने डॉक्टर आकांक्षा के सामने जो बात कही थी वो भी उसके गले से नहीं उतर रही थी। फिर भी उसने कहा कि वो इस शादी पर विश्वास नहीं कर सकती। जब डॉक्टर आकांक्षा इस बात से सहमत नहीं हुई तो सचिन ने फोन करके पुलिस को बुला लिया। सचिन के बुलाने पर पुलिस आ भी गई, लेकिन पुलिस इस मामले में कुछ भी नहीं कर पाई तो वो भी वहां से चली गई। उसके बाद सचिन भी उसी घर में उनके साथ रहने लगा। सचिन ने डॉक्टर आकांक्षा से साफ शब्दों में कहा कि अब इस संपत्ति की मालिक प्रीति है, वो ही शिवम की पत्नी है, वो इस घर से कहीं नहीं जाएगी। उन सभी के घर में रहते डॉक्टर आकांक्षा की समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। डॉक्टर आकांक्षा समझ चुकी थी कि ये सब उसकी भाई की संपत्ति हड़पने का मायाजाल है। उसके बाद डॉक्टर आकांक्षा गाजियाबाद के वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों से मिली और अपने साथ हुई धोखाधड़ी की कहानी सुनाई। 22 सितंबर 2023 को इस मामले को लेकर डॉक्टर आकांक्षा की ओर से सचिन, प्रीति और उसकी सहयोगी महिलाओं के खिलाफ धोखाधड़ी करके संपत्ति हड़पने का मुरादनगर थाने में मुकदमा दर्ज कराया गया। थाने में मुकदमा दर्ज होते ही पुलिस ने इस मामले में जांच पड़ताल शुरू कर दी। जांच के दौरान पता चला कि सचिन पर पहले ही मुरादनगर, मसूरी और सिहानी गेट के थाने में धोखाधड़ी के कई मामले दर्ज है। सचिन गाजियाबाद में नूरपुर गांव का रहने वाला था।
उसी जांच पड़ताल के दौरान इस शादी की हकीकत सामने आई कि करोड़ों की प्रॉपर्टी को हड़पने के लिए इस गैंग ने ये षड्यंत्र रचा था। उसी दौरान पुलिस जांच में पता चला कि प्रीति की भी इस मामले में पूरी भागीदारी थी। प्रीति इससे पहले इसी तरह से धोखाधड़ी करके कई लोगों को चूना लगा चुकी थी। इससे पहले वो 10 शादियां कर चुकी थी। पुलिस ने अपनी कार्रवाई करते हुए उसकी 4 शादियों के दस्तावेज भी हासिल कर लिए थे। ये सब जानकारी जुटाते ही पुलिस डॉक्टर सुधा के घर पहुंची तो पुलिस के पहुंचने से पहले ही सभी फरार हो चुके थे। उसके बाद पुलिस ने सचिन के गांव में उसके घर पर छापा मारा तो वो पुलिस के हत्थे चढ़ गया। पुलिस ने सचिन को गिरफ्तार किया और मुरादनगर थाने ले आई। थाने लाते ही पुलिस ने उससे कड़ी पूछताछ की तो उसने सारा राज आसानी से खोल दिया। सचिन ने स्वीकार किया कि सीधे साधे लोगों को अपने विश्वास में लेकर उनकी शादी के बहाने उसका गैंग मोटी रकम ऐंठता था, जिसमें प्रीति का अहम रोल था। सचिन ने पुलिस को बताया कि अब तक गैंग के लोग प्रीति की 10 शादियां कराकर करोड़ों रुपए कमा चुके हैं। इस पूरे गैंग का संचालक सचिन ही था। वही प्रीति के साथ परवेश और नीलम के सहारे ही करोड़पति घरानों में पहले मेड की नौकरी दिलवाता था और फिर उनकी प्रॉपर्टी हथियाने के लिए मंदबुद्धि, दिव्यांग या फिर अधिक उम्रदराज व्यक्तियों के साथ शादी करके उनको अपने जाल में फंसाकर करोड़ों रुपए कमाता था। इस गैंग के सदस्य किसी तरह से लोगों को अपने जाल में फंसाते थे और किस तरह लोगों को लूटकर फरार हो जाते थे, ये सभी को सचेत करने वाली नसीहत भरी कहानी है। सचिन गाजियाबाद जिले के गांव नूरपुर का रहने वाला था। उसने मात्र हाई स्कूल ही पास किया था। वो शुरू से ही शातिर दिमाग था। प्रीति उसके रिश्ते की भांजी थी। वो पहले से ही घरों में मेड का काम किया करती थी। प्रीति जब पहली बार किसी के घर में मेड के काम पर गई तो उसका लड़का विकलांग था, जिसकी शादी नहीं हो पा रही थी। उसके पास करोड़ों रुपए की जमीन जायदाद थी। प्रीति ने उसकी जमीन जायदाद को देखकर पहली बार गेम खेला और उसके लड़के के साथ शादी करके उसके घर से लाखों रुपए के जेवर और नकदी लेकर फरार हो गई। इसके बाद सचिन उससे मिला। प्रीति का ये काम उसे अच्छा लगा। फिर वो उसी के साथ उसकी सहायता करके ऐसे ही घरों को तलाश करने लगा था जिस घर में विकलांग या फिर मंदबुद्धि अनमैरिड युवा होते थे। उसके बाद वो किसी भी तरह से उस परिवार से संपर्क करके जान पहचान बढ़ा लेता था। उसके बाद मेड दिलाने के नाम पर प्रीति को वहां पर लगा देता था। फिर प्रीति उस घर में घुसते ही वहां पर अपना विश्वास जमा लेती और शादी करके कुछ दिन वहीं पर रहती।
योजना के अनुसार वो उस परिवार पर तरह तरह के आरोप लगाकर मुकदमा दर्ज करा देती, जिसके बाद अधिकांश परिवार अपनी इज्जत के डर से उसे मोटी रकम देकर समझौता कर लेते थे। यही काम करते करते उसने दिल्ली एनसीआर में 3 शादी की थी। उससे पहले उसने 3 शादियां हरियाणा में की थी, जिसके बाद वो सभी को चूना लगाकर फरार हो जाती थी। डॉक्टर सुधा के घर भी प्रीति को सचिन ने ही बतौर मेड के रूप में रखवाया था। सचिन का डॉक्टर सुधा के घर पहले से ही आना जाना था। उन्हीं संबंधों के कारण एक दिन डॉक्टर सुधा ने सचिन से किसी मेड को दिलाने की बात कही थी। सचिन का मकसद भी यही था। डॉक्टर सुधा के कहते ही उसने प्रीति को उनके घर भेज दिया था। डॉक्टर सुधा के घर जाते ही प्रीति ने मीठी मीठी बातें बनाते हुए उन पर पूरा विश्वास जमा लिया था। डॉक्टर सुधा का बेटा शिवम पहले से ही मंदबुद्धि था, उसमें सोचने समझने की ज़्यादा क्षमता नहीं थी। सचिन को यह भी पता था कि डॉक्टर सुधा की बीमारी आखिरी स्टेज पर पहुंच चुकी है, जिसके कुछ दिनों बाद ही उनकी मौत निश्चित है। यही सोचकर उसने प्रीति को समझा दिया कि वो किसी भी तरह से शिवम और डॉक्टर सुधा से प्यार जताते हुए उसके साथ उसके गले में माला डालकर शादी की नौटंकी करे, फिर उसके बाद बाकी वो देख लेगा। उस समय डॉक्टर सुधा की हालत ज़्यादा ही खराब थी, ना तो वो अधिक बोल सकती थी और ना ही ज़्यादा चल फिर सकती थी। उनकी हालत का नाजायज फ़ायदा उठाते हुए प्रीति ने एक दिन उनसे बात करते हुए कहा, मैडम, हर रोज़ आपकी हालत ख़राब होती जा रही है। अगर आपको कुछ हो गया तो आपके पीछे शिवम बाबू की देखरेख कौन करेगा? इसलिए मैं चाहती हूँ कि इससे पहले आपको कुछ हो जाए, आप शिवम बाबू की शादी मुझसे कर दो, ताकि आपके बाद मैं उनकी पूरी देखरेख कर सकूँ। हालांकि डॉक्टर सुधा की हालत दिन प्रतिदिन बिगड़ती जा रही थी, फिर भी वो प्रीति के कहने पर उसकी शादी करने को तैयार न थी। उसी दौरान डॉक्टर सुधा की तबीयत ज़्यादा ही खराब हो गई, जिसके कारण उन्हें अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा। उसी समय प्रीति ने फिर से डॉक्टर सुधा के सामने वही शादी की बात दोहराई। डॉक्टर सुधा उस समय ऐसी हालत में थी कि वो कुछ कहने सुनने में पूरी तरह से असमर्थ थी। उनकी हालत को देखते हुए प्रीति अपने साथ लाई माला लेकर शिवम के गले में डालते हुए फिर उसी तरह से उससे भी अपने गले में डलवा दी। शिवम कुछ भी नहीं समझ पाया था। उसके साथ ही उसने दोनों के माला डालते हुए कई फोटो भी खींच लिए थे। उसके साथ ही प्रीति ने डॉक्टर सुधा के साथ खड़े होकर भी फोटो खिंचवाए थे। ये नौटंकी खत्म करने के बाद सभी डॉक्टर सुधा की मौत का इंतजार करने लगे। जैसे ही 7 अगस्त 2023 को डॉक्टर सुधा की मौत हुई, उसके बाद ही सचिन की पूर्व योजना अनुसार प्रीति ने खुद को शिवम की पत्नी मान लिया और अपनी सहेली परवेश और नीलम को भी बुला लिया था। लेकिन डॉक्टर आकांक्षा के आगे उनकी सारी योजना धरी की धरी रह गई। हालांकि सचिन ने शिवम की सारी संपत्ति हड़पने के लिए ये साजिश रची थी, लेकिन अपने इस मंसूबे में ये गैंग कामयाब नहीं हो पाया था। इस केस का खुलासा करते हुए डीसीपी विवेक चंद्र यादव ने बताया कि अगर किसी तरह से ये केस पुलिस तक नहीं पहुंच पाता तो ये लोग अपनी योजना में हरगिज कामयाब नहीं हो पाते, क्योंकि डॉक्टर सुधा ने पहले ही अपनी सारी प्रॉपर्टी की वसीयत अपने बेटे के नाम करा दी थी। लेकिन बाद में अपने बेटे की हालत देखते हुए उन्होंने अपनी प्रॉपर्टी अपनी बेटी डॉक्टर आकांक्षा के नाम कर दी थी, ताकि उनके ख़त्म होने के बाद उनकी प्रॉपर्टी सही सलामत रहे। इस मामले में पुलिस ने इस गैंग के संचालक हिस्ट्री सीटर सचिन को 2 अक्टूबर को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया था। प्रीति की तलाश में गाजियाबाद पुलिस की एक टीम हरियाणा में डेरा डाले हुई थी। गाजियाबाद पुलिस की जांच में सामने आया कि प्रीति पर सोनीपत में कई मुकदमे दर्ज है। इसी वर्ष 2023 में भी सोनीपत सिटी कोतवाली में एक धमकी का और दूसरा IT act का मुकदमा दर्ज हुआ था। इसके अलावा प्रीति ने वर्ष 2022 में भी एक लेखपाल के खिलाफ सोनीपत सदर कोतवाली में रेप का मुकदमा दर्ज करवाया था, जिसमें प्रीति कोर्ट में दिए बयान से पलट गई थी। उसमें प्रीति ने अपना केस वापस लेने के लिए उस लेखपाल से लाखों रुपए लिए थे। इस मामले में पुलिस ने उसके पहले रहे पतियों से बातचीत की थी। पुलिस पूछताछ के दौरान जानकारी मिली कि प्रीति पहले शादी करती और फिर अपने पतियों पर तरह तरह के आरोप लगाकर केस दर्ज करा देती थी। फिर उनसे केस वापस लेने की एवज में अच्छी खासी मोटी रकम की मांग करती थी। उसके साथ ही वो दूसरे शिकार की तलाश में लग जाती थी। पुलिस ये भी जांच कर रही थी कि इस गैंग में और कितने लोग शामिल हैं। दोस्तों, आप अगर चैनल पर नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ कमेंट बॉक्स में इस कहानी के बारे में अपने विचार जरूर लिखिएगा। मिलता हूं एक नई कहानी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।